स्वागत है आपका हमारे चैनल पर आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि BSSC द्वारा जो इंटर लेवल का एक्जाम कराया जाने वाला है 8, 9 और 10 दिसंबर को इसका एड्मिट कार्ड आप किस तरह से डाउनलोड कर पाएंगे तो चलिए जादे जानकारी के लिए आगे बढ़ते हैं सब्सक्राइब करिए इस्टेडी फर जॉप चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए तो यहाँ पर इस वीडियो में हम आपको पूरी परक्रिया बताएंगे कि आप इसे किस तरह डाउनलोड कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं उससे पहले आप इस वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए तो सबसे पहले आपको इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा और आपको उसी लिंक पे जाना होता है तो इसके लिए आपको लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा आपको सिंपली उसी लिंक पे जाना होता है उस लिंक पर जाने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा आपको जाना आए नीचे यहाँ पर हेडिंग है कि डाउनलोड बिहार SSC इंटर लेवल प्री एक्जाम 2014 एडमिट कार्ड 2018 तो देखिए आज 22 नमंबर है और आजे के दिन एडमिट कार्ड आना है लेकिन ये वीडियो हम सुबह 8 बच के अंटावन मेंट पर रिकार्ड कर रहे हैं तो अभी ये एडमिट कार्ड जारी नहीं हुआ है लेकिन ये एडमिट कार्ड आप इसी तरह 10 बज़े के बाद आखे डाउनलोड कर पाएंगे तो चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ पर आपको जाना होगा नीचे यहाँ पर लिखा गया है कि जो बिहार करमचारी चैनायो का पेपर रही है 24 का था और इसके लिए एडमिट कार्ड 22 नमबर को जारी कर दिया जाएगा आप नीचे जाते हैं तो आपको यहाँ पर एक नोटिस मिलती है एडमिट कार्ड के संबंद में नोटिस तो अगर आप यह नोटिस पीडियाप में देखना चाहते हैं तो आपको इसी पर क्लिक करना होगा जो एडमिट कार्ड लिखा गया इसी पर यहाँ पर आप फोटो फार्मेट में यहाँ पर देख सकते हैं तो चलिए सबसे पहले आपको नोटिस दिखा दें तो आपको सिंपली एडमिट कार्ड के संबंद में नोटिस पर क्लिक यहर पर क्लिक करना होगा यहाँ पर क्लिक करते ही आपके सामने वो नोटिस खुलने लगती है तो ठोड़े दियर में यह नोटिस आपके स्क्रीन पर होगी देखिए यह नोटिस है और यहाँ पर यह नोटिस जारी होई है 20 नोवंबर की यहाँ पर दिया गया है कि जिन कंडिडेटों का एक्जाम 8, 9 और 10 दिसंबर को होना है इनका एडमिट कार्ट 12 नोवंबर को जारी कर दिया जाएगा और इसके लिए आपको आयोग की वेपसाइ चारी कहें तो आज 10 बजे के बाद आप बड़े ही असानी से इसको डाउनलोड कर पाएंगे उससे पर ले आपको बता दें कि भी एससी ने इसके लिए कंडिडेटों को एक बिसेस हिदायत जारी किया है अगर आप वो हिदायत देखना चाहते है तो इसके लिए लिंक यहा जाना है क्या करना है क्या नहीं करना है इसके बारे में भी आपको लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा तो यहां से आप जान पाएंगे कि आपको क्या नहीं लेके जाना है अब रही बात एड्मिट कार्ट के लिए आपको जाना होगा नीचे और नीचे आ आप आयो के website पर होंगे और यहां से बड़े ही असानी से इसका admit card download कर पाएंगे तो इस तरह बड़े ही असानी से आप अपना admit card download कर सकते हैं आज के इस वीडियो में इतना ही आप इस video को like करिए अपने दोस्तों में share करिए Finally, study your job की update सबसे पहले पाने के लिए हमारे चैनल को subscribe करें Thank you